मकर संक्रांति का त्योहार पूरे भारतवर्ष में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। यह त्योहार जितना युवाओं के लिए खास आकर्षण का केंद्र रहता है, उतना ही महिलाओं के लिए भी यह महत्वपूर्ण त्योहार है। इसी चीज को समझते हुए रोकड़े ज्वेलर्स की ओर से मकर संक्रांत स्नेह मिलन का आयोजन किया गया, जिसका जायजा लिया हमारी संवाददाता ने। आइए देखते हैं।
मकर संक्रांत का नाम लेते ही याद आती है वो पतंगे, तिलगुल के लड्डू और महिलाओं का वान का लेना देना। मतलब ये कहीं ना कहीं जितना युवाओं को आ, बाकी लोगों को पसंद है ये त्यौहार, उतना ही महिलाओं को भी बहुत ज़्यादा पसंद है। मतलब बेसब्री से इंतज़ार करती रहती है महिलाएं मकर संक्रांति की, क्योंकि इस बार वो मतलब अपनी सारी जितनी भी फ्रेंड्स हैं उनसे मिलती है, अपने रिश्तेदारों से मिलती है और कहीं ना कहीं वान का आ, ये जो है आदान प्रदान होता है। और इसी इसमें रोकड़े ज्वेलर्स की ओर से कहीं ना कहीं मकर संक्रांत स्नेह मिलन का आयोजन किया गया है, जो पिछले दो तीन दिनों से चल रहा है। और यहाँ पे महिलाओं के लिए बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स जो है ऑर्गेनाइज किए गए हैं। तो आखिर ऐसा रोकड़े ज्वेलर्स में क्या हो रहा है, कितनी महिलाएं मस्ती कर रही है, आइए जानते हैं हमारे इस रिपोर्ट।
रोकड़े ज्वेलर्स की ओर से हमेशा ही हर फेस्टिव सीज़न को बनाने के लिए कुछ ना कुछ यूनिक ऐसे क्रिएटिविटी वाला आइडिया लाया ही जाता है। यूजुअली महिलाओं के लिए यहाँ पे बहुत सारे अच्छे अच्छे फेस्टिव सीज़न को सेलिब्रेट करने के लिए कुछ क्रिएटिव आइडियाज़ लाए जाते हैं। और इसी इसमें मकर संक्रांति का त्यौहार हाल ही में गुजर के गया है। आ, बहुत ही ज़्यादा मकर संक्रांत वाला वातावरण है। वान की जो एक परंपरा रहती है महाराष्ट्रियन लेडीज़ की ओर से, जहाँ पर वो मिलती है, ढेर सारी मस्ती करती है। अब ऐसा ही कुछ रोकड़े ज्वेलर्स ने भी करने की सोची। इन्होंने जो है रोकड़े ज्वेलर्स में मकर संक्रांत स्नेह मिलन का आयोजन किया गया है। तो यहाँ पे बहुत तीन चार दिनों से पिछले अलग अलग कॉम्पिटिशन्स हो रहे हैं और आज यहाँ पे जो एक फैशन शो होने वाला है, बेस्ट ड्रेस जो पहन के आएगी उसको सबसे अच्छा अवार्ड मिलेगा। और ऐसी ही एक बहुत ही खूबसूरत तैयार हुई महिला आप हमारे बाजू में देख सकते हैं, कितनी प्यारी खूबसूरती से आ, ये तैयार हो चुकी है। यहाँ पे आपसे पूछना चाहूँगी कि कहीं ना कहीं जब इस चीज़ को बोला गया था कि ऐसा कोई कंपटीशन है, तो आपके दिमाग में ये कैसा अटायर, मतलब आपने कैसे सोच लिया कि मुझे इसी अटायर में जाना है? कहाँ से आपके इसमें ये सोच आई कि ऐसा अटायर लेना है?
नहीं, इंडो वेस्टर्न जब बोले थे तो मैंने मैंने पहले पूछा कि इंडो वेस्टर्न में दागिना कैसा पहनना, तो दागिना भी मैंने इंडो वेस्टर्न स्टाइल ही बनाई घर पे ही।
अच्छा, ये सारी चीज़ें जो आपने लिए वो पूरा घर पे सारी चीज़ें।
ठीक है, पूरा घर पे, पूरा घर पे ही सिर्फ सारी चीज़ें मैंने खुद बनाई।
आपकी छाता भी हमने देखा, बहुत ही प्यारा <laughs> डेकोरेट किया था।
हाँ, अभी बनाई मैंने।
कैसे सोचा आपने उस छाते को इतना डेकोरेट करना?
मैंने ये टैग सोची आज ये रोकड़े ज्वेलर्स का है तो कुछ टैग लिख लूँ, कहाँ लिखूँ समझ में नहीं आ रहा था, तो छाता में लिख दी।
छाता लिख लिया।
जी thank you.
अब बहुत खूबसूरत दिख रही है। आ, मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि रोकड़े ज्वेलर्स की ओर से ये जो स्नेह मिलन का आयोजन किया गया है मकर संक्रांति की, आपको कैसा लग रहा है? आप एक्सपीरियंस कैसा है आपका?
बहुत अच्छा है, पहली बार हुआ आई हूँ मैं।
अच्छा, ओके, बहुत अच्छा लग रहा है आपको।
इस हाँ, ये फर्स्ट फर्स्ट बार बहुत अच्छा लग रहा है।
एक कोई स्पेशल नोट, मकर संक्रांति का त्योहार और उसके ऊपर रोकड़े ज्वेलर्स ने ये जो आयोजन किया है उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे? एक स्पेशल नोट।
नहीं, सब एकजुट होके आते हैं, मिलना जुलना हो जाता है, साल में एक बार ऐसा होना चाहिए।
और रोकड़े ज्वेलर्स से मैं जुड़ी हुई हूँ, यानी बहुत सालों से जुड़ी हुई हूँ मैं रोकड़े ज्वेलर्स से।
अच्छा।
हाँ, जैसे अभी बेटे की शादी है तो मैंने यहीं से परचेज़ किया। हाँ, बहू के गहने, रिंग्स, अभी एंगेजमेंट थी तो सारा यहीं से खरीदी किया। ऐसा नहीं कि मैं आज ही आई हूँ, हमेशा ही मेरा आना जाना है यहाँ पे।
अच्छा।
और अच्छा है, यानी बहुत ही अच्छी ज्वेलरी है, मीन्स डिज़ाइन इतनी जल्दी पसंद आती थी, दूसरे यहाँ जाने की इच्छा नहीं होती। डिज़ाइन इतनी अवेलेबल है ना यहाँ पे, तो अपना टाइम भी बचता है मेन तो, और अपने चॉइस का कहना भी मिल जाता है।
अच्छा, कहीं ना कहीं हम लोग देख सकते हैं कि रोकड़े ज्वेलर्स की प्रशंसा हो रही है यहाँ पे कि किस तरीके जो वो जो आयोजन करते हैं वो तो अच्छे होते ही है, पर यहाँ के गहने भी जो हमेशा होता है ना वो भी बहुत अच्छे रहते हैं।
<laughs>
और यहाँ पे आने के बाद किसी इंसान को कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं होती, ऐसा खुद ग्राहकों का कहना है। रोकड़े ज्वेलर्स की ओर से मकर संक्रांति का ये जो स्नेह मिलन है वहाँ पे हम लोग आए हैं, जो पिछले दो तीन दिनों से चल रहा है। और यहाँ पे महिलाओं के लिए खास तौर पर बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉम्पिटिशन्स रखे गए हैं, आ, कुछ ऐसा जो महिलाओं को बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और इसी श्रृंखला में अभी हम यहाँ की आ, कुछ और महिलाओं से बात करेंगे, जानेंगे उनको ये जो रोकड़े ज्वेलर्स की ओर से आयोजन किया गया है वो कैसा लगा।
हेलो, मैं डॉक्टर प्राची मानकर हूँ एंड शुभांगिनी मैम हमारे काफ़ी परिचित है। I was very much excited to come here to visit the Rokde Jewellers. बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, यहाँ के बहुत ही अच्छा लग रहा है and really it's a good event. जब लेडीज़ को बाहर आके समथिंग डिफरेंट करना है तो ladies feels very much excited and I am thankful to Rokde Jewellers, they give this chance for us. Yeah.
मैं doctor Harsha Jharia, M C A O L A D college, और मुझे यहाँ आके बहुत अच्छा लगा और शुभांगी जी ने मुझे यहाँ पे बुलाया और मैं यहाँ पे लेडीज़ का काफ़ी एक्साइटमेंट देख रही हूँ, जिस तरह से वो अपने फ़ोटो खींच रहे हैं और मतलब वाकई एक जो मकर संक्रांति का जो त्यौहार है वो अभी कितनी खुशी से ये लोग मनाना चाहते हैं वो तो दिख ही रहा है। और मेरे लिए रोकड़े ज्वेलर्स में आना फर्स्ट टाइम है, it's my first opportunity, so I am <laughs> या और मैंने इनका शोरूम भी देखा है तो काफ़ी अच्छी ज्वेलरीज काफ़ी अच्छी
<laughs> तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छा एक्सपीरियंस।
हाँ, कलेक्शन बहुत अच्छा होता है उनसा।
है।
हाँ,
आ, कहीं ना कहीं आज जो यहाँ पे है कि आ, फैशन शो भी होने वाला है, डांस या ये सारी चीज़ें भी होगी, साथ ही यहाँ पे उखाने की भी एक प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है।
yes yes
और जब बात मकर संक्रांति की आती है स्पेशली, तो उखाने जो होते हैं वो ज़रूरी होते हैं, मतलब मैंडेटरी होते हैं, वो बोलने ही पड़ते हैं।
yes yes
तो आप दोनों में से कोई भी एक जो एक आध उखाना हमारे दर्शकों के लिए पेश करेगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। See, now we are sitting in Rokde Jewellers, तो ज्वेलरी से रिलेटेड ही उखाना मैं लेती हूँ, but it is in Marathi.
अच्छा, हाँ हाँ ज़रूर।
<laughs> Yeah, आ, मोत्यांची माळ सोन्यांचा साज, नंदकिशोर रावांचं नाव घेते, रोकडे ज्वेलर्सचा इव्हेंट आहे आज।
Okay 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 Rokade jewellers के इवेंट पे मतलब कहीं ना कहीं हर महिला यहाँ पे बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रही है।
<laughs>
यहाँ पे महिलाओं का एक्साइटमेंट देखते ही बन रहा है। मतलब वैसे भी मकर संक्रांति के लिए महिलाएं एक्साइटेड होती है, बट यहाँ पे आने के बाद आपको पता चलता है कि महिलाओं का एक्साइटमेंट किस लेवल पे है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ Disha Hatwar, V C N news, Nagpur.